Hi friends, welcome to my YouTube channel. आप सभी का स्वागत है मेरे किचन में। तो आज मैं बनाने जा रही हूँ मेथी साग की सब्ज़ी, जो कि बहुत ही स्वादिष्ट और बहुत ही टेस्टी बनती है। तो चलिए अब हम बनाते हैं। मेथी साग बनाने के लिए मैंने यहाँ पे मेथी ले लिया हुआ है। मैंने इसको अच्छे से कट कर लिया है और वॉश भी कर लिया हुआ है। मैंने यहाँ पे छोटे छोटे टुकड़े में दो आलू कट कर लिए हुए हैं और मैंने यहाँ पे एक बॉल मटर भी ले लिया हुआ है। तो इतने इंग्रेडिएंट्स के साथ आज हम बनाएँगे methi aloo matar ki sabzi। तो चलिए अब हम बनाते हैं। तो सबसे पहले मैंने एक पैन ले लिया हुआ है। पैन गर्म हो जाने के बाद मैं इसमें तेल ऐड कर लूँगी। तेल को अच्छे से गर्म कर लेंगे। उसके बाद हम इसमें ऐड कर देंगे काला जीरा, थोड़ा सा मिर्ची, लहसुन दो चार कलियाँ जो भी कूट के मैंने ले ली हुई हैं। अब इन सबको हम हल्का सा फ्राई कर लेते हैं। हमारा लहसुन और मिर्ची अच्छे से फ्राई हो चुका है। अब हम इसमें ऐड कर देंगे हमने जो काट के रखे हुए थे आलू। आलू को हम अच्छे से फ्राई कर लेते हैं थोड़ी देर तक। थोड़ी देर फ्राई करने के बाद आलू अच्छे से फ्राई हो चुका है। अब हम इसमें ऐड कर देंगे मटर। मटर को भी हम थोड़ी देर तक अच्छे से भून लेंगे। थोड़ा देर भूनने के बाद मैं इसमें ऐड कर दूँगी नमक अकॉर्डिंग टू टेस्ट, थोड़ा सा हल्दी पाउडर। अब इन सबको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आलू और मटर हमारे अच्छे से फ्राई हो चुके हैं। अब हम इसमें ऐड कर देंगे मेथी साग। तो मैंने यहाँ पे एक बाउल लिया हुआ था, वो ऐड कर लूँगी और अच्छे से अब मिक्स कर लेंगे हम इसको। हम हाई फ्लेम पे ही गैस को रखेंगे और अच्छे से चला लेंगे। जैसे जैसे मेथी गलने लगेगी, हल्का हल्का पानी ये छोड़ने लगती है, तो हमें इसे चलाते रहना है। थोड़ी देर के बाद हम इसको ढक देंगे ताकि जो पानी है वो हमारा हल्का सा सूख जाए। अब हम पाँच मिनट बाद देख लेते हैं। तो ये देखिए ऑलमोस्ट ही मेथी साग हमारी गल गई है। थोड़ा थोड़ा पानी है तो हम एकदम हाई फ्लेम पे ही गैस को रखेंगे और अच्छे से भूनते रहेंगे। भूनते भूनते ये देखिए हमारा मेथी साग एकदम अच्छे से ड्राई हो चुका है। हम हल्का सा और भून लेते हैं थोड़ी देर तक। तो ये मेथी साग बन के हमारा एकदम रेडी हो चुका है। अब जो है हम इसको सर्व कर लेंगे। तो होप गाइज आप सबको मेरी रेसिपी पसंद आई होगी। तो आप मुझे कमेंट कीजिएगा और मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर कीजिएगा।